नमस्कार, Ragvi kitchen में आपका स्वागत है। आज मैं लाई हूँ आपके लिए बहुत ही टेस्टी और बहुत ही आसान सी मिक्स वेज मसाला pulao की रेसिपी। बनाने में बहुत ही आसान है और खाने में तो आपको मज़ा ही आ जाएगा। इसके साथ आज हम बनाएंगे Mix Veg Raita. आइए देखते हैं ये झटपट से बन जाने वाली रेसिपी हम कैसे बनाएंगे। Pulao बनाने के लिए सबसे पहले हम मसाला तैयार कर लेंगे। इसके लिए हमने यहाँ पे लिया है अदरक, बीस कलियाँ लहसुन के लिए हैं, दो बड़े प्याज लिए हैं यहाँ पे हमने, और तीन हरी मिर्च ली है, और एक छोटा सा मतलब एक हमने यहाँ पे इलायचा लिया है। आप अगर थोड़ा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप मिर्च और ऐड कर सकते हैं। देखिए हमने सभी चीज़ों को बारीक काट लिया है। अब हम जार में इसे डाल देंगे और अच्छे से पीस लेंगे। थोड़ा सा पानी हमें ऐड करना है। ये थोड़ा सा पानी ऐड करके हमने मसाला पीस लिया है। यहाँ पे हमने लिया है खड़े मसाले, जिसमें लिया हमने जीरा, लौंग, दालचीनी, काली मिर्च, खड़ा इलायचा और तेज पत्ता लिया है एक। देखिए यहाँ पे हमने लिया है सब्ज़ी। इसमें लिया है हमने गाजर, जिसे बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है, आलू को बड़े बड़े पीसेस में कट कर लिया है, मटर लिया है और गोभी लिया है। देखिए गोभी चाहें तो आप और छोटे पीसेस में भी कट कर सकते हैं। आप और वेजेस डालना चाहते हैं आप वो भी इंक्लूड कर सकते हैं। अब हम इसे फ्राई कर लेंगे। देखिए यहाँ हम गंजी में pulao बनाएंगे, इसलिए हम सबसे पहले इसमें तेल थोड़ा ज़्यादा डालेंगे ताकि हम इसी में वेजीज फ्राई कर लें। तेल को हमें सबसे पहले अच्छे से गर्म कर लेना है। तेल अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें वेजीज डाल देंगे। सबसे पहले मैं इसमें डालूंगी आलू और गाजर, दोनों को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। को हमें हल्का गोल्डन ब्राउन होते तक फ्राई करना है और गाजर को हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, अदरवाइज़ वो काला हो जाएगा और टेस्ट में भी आपको थोड़ा कड़वाहट नज़र आएगा। अच्छे से हमें चला लेना है और फ्राई कर लेना है गोल्डन ब्राउन होते तक।
यहाँ पे देखिए, हमने यहाँ पे लिए है डेढ़ ग्लास चावल। आपके यहाँ जो भी चावल है आप वो यूज़ कर सकते हैं। मैंने इस ग्लास के मेजरमेंट से डेढ़ ग्लास चावल लिया है। याद रखिएगा, जब भी आप pulao बनाते हैं, स्पेशली जब आप गंजी में बना रहे हैं, तो जितना आपने चावल लिया है उससे डबल आपको पानी ऐड करना है। देखिए, आलू और गाजर को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम इसे निकाल लेंगे और गोभी को दो पार्ट में करके फ्राई कर लेंगे। देखिए, अब सेम बर्तन में हम गोभी को भी फ्राई कर लेंगे। आधा करके हम गोभी को फ्राई करेंगे क्योंकि हमने तेल ज़्यादा नहीं डाला है। देखिए, ऐसे करके आपको आधी गोभी को डाल देना है और हमें मटर को पकाना नहीं है, उसे हम बाद में डालेंगे। गोभी को डालने के बाद आपको इसे बीच-बीच में चलाते रहना है ताकि गोभी नीचे बैठे ना और काली ना पड़े। देखिए, गोभी को हमने अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हम गोभी निकाल लेंगे और बाकी बचे गोभी को भी अच्छे से फ्राई कर लेंगे। अब हम मसाला pulao के लिए मसाला तैयार कर लेंगे। इसके लिए जितने हमने खड़े मसाले लिए थे उसे हम डाल देंगे तेल में। तेल को हमें हल्का गर्म कर लेना है और इसे अच्छे से तड़कने देना है। मसाले डालने के बाद आपको इसे एक बार चला लेना है। ये खड़े मसाले अच्छे से तड़क चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे जो मसाला हमने पीस के रखा था। इसे अच्छे से एक बार चला लेंगे करछल से। हम इसमें ऐड करेंगे आधा चम्मच हल्दी, इसमें ऐड करेंगे डेढ़ चम्मच धनिया पाउडर। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ी सी लाल मिर्च। अगर आप ज़्यादा तीखा खाना पसंद करते हैं तो आप इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मिर्च ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से हमें मिक्स करना है। देखिए, अब हम चावल में दो ग्लास पानी डाल के इसे अच्छे से दो बार वॉश कर लेंगे और इसे आपको अच्छे से वॉश करना है। दो बार अच्छे से वॉश करने के बाद आपको इससे पानी अच्छे से निकाल लेना है। हमने मसाले को अच्छे से भून लिया है। अच्छे से भूनने का मतलब जब तक मसाला ऑयल रिलीज़ ना करे तब तक हमको मसाले को अच्छे से भूनना है। देखिए, हमने मसाले को अच्छे से भून लिया है और अब हम इसमें ऐड कर देंगे जो भी वेजीज हमने फ्राई करके रखी थी और मटर इसमें हमें डाल देना है। डालने के बाद मसालों के साथ अच्छे से मिक्स करना है। देखिए, सभी सब्जियों को डाल के आपको तुरंत इसे अच्छे से मिक्स करना है।
देखिए, सभी वेजीज़ को आपको बहुत ही अच्छे तरीके से मिक्स करना है ताकि जो मसाले हैं वो सब्जियों में अच्छे से मिक्स हो जाए। ये जो चावल हमने धो के रखा था उसे अब हम इसमें डाल देंगे और सभी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमने इसे अच्छे से मिक्स कर लिया है और अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा स्वाद अनुसार नमक, और आप चाहें तो इसमें गरम मसाला भी डाल सकते हैं, मेरे पास नहीं था इसलिए मैं नहीं डाल रही हूँ। इसे डाल के अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे। सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे पानी। जिस ग्लास से हमने चावल लिया था उसी ग्लास से हम पानी डालेंगे। जैसे हमने यहाँ पे लिया है डेढ़ ग्लास चावल, तो हम इसमें डालेंगे तीन ग्लास पानी। देखिए, अब हम इसमें डालेंगे तीन ग्लास पानी और पानी डालने के बाद इसे एक बार अच्छे से बॉईल कर लेंगे। देखिए, अच्छे से बॉईल हो गया है और अब हम इसे ढक देंगे और ढकने के बाद पंद्रह से बीस मिनट अपने आप पकने देंगे। इसका फ्लेम आपको मीडियम टू लो के बीच में ही रखना है। देखिए, सबसे पहले हम रायता बना लेंगे। इसके लिए हमने आ लिया है एक कप दही। दही इस सेम कटोरी में थोड़ा सा पानी डालेंगे। अगर आप चाहें तो आप गाढ़ी दही भी बना सकते हैं, मैं इसमें पानी इंक्लूड कर रही हूँ। इसमें पानी डाल के आपको सबसे पहले इसे विस्क करना है। हम इसमें डालेंगे दो चम्मच शक्कर। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा काला नमक। आप दही की क्वांटिटी के हिसाब से इसमें मसाला ऐड करिएगा। अब हम इसमें डालेंगे भुना हुआ जीरा पाउडर और थोड़ा सा Kashmiri lal mirch, और ये सभी को हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है। अब हम सभी को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ प्याज, बारीक कटा हुआ गाजर, बारीक कटा हुआ खीरा और बारीक कटा हुआ धनिया डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, हमारा डिलीशियस रायता बनके तैयार हो गया है। आप चाहें तो इसे कुछ देर सर्व करने से पहले फ्रीजर में रख सकते हैं। देखिए, पंद्रह मिनट हो चुका है, हमारा pulao बनके तैयार हो गया। दिखने में कितना डिलीशियस लग रहा है। देखिए, हमारा Mix Veg Raita और mixvegpulao बनके तैयार हो गया है। अगर आपको ये रेसिपी अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और हाँ, बेल आइकन ज़रूर दबाएं ताकि मेरी कोई भी नई वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। Thank you.